हेलो एब्रीवन वेलकम टो संजनाज वेच किचन आज मैं बना रही हूँ काचर और ग्वारपली की सब्जी एकन सिंपल विधी की साथ जैसे की पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ज़रूर क्लिक किजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नूट मिर्च काचर लिया है ये लगबग एक केजी है आपके शहर में इसे क्या कहते हैं कॉमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइए और ये है गवारपली ये लगबग एक पाव है चार से पांच हरी मिर्चों का बीज निकाल करके ऐसे बड़े टुक्रों में काट लिया है अगर आप मिर्च कम खाते हैं तो कम दीजिएगा झाल झाल अब हम गवारपली को प्रेशर कुकर में डाल देंगे और एक सीटी आने तक हम इने प्रेशर कुक करेंगे और गवारपली के साथ में हम प्रेशर कुकर में डालेंगे पानी और कुकर में पानी इतना डालें कि फली के उपर रहे इसके साथ हम डालेंगे आदा चोटा चमच नमक इन सब को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और प्रेशर कुकर को कर देंगे बंद अब हम इसे एक सीटी आने तक पका लेंगे कुकर में सीटी आच चुकी है अब हम इस कुकर को ठला हमे के लिए फिनारे रख देंगे 10-15 मिनित के लिए अब हम एक कड़ाई में दो टेबल स्पून कुकिंग आयल डालेंगे मैं यहां रिफाइंड आयल लए रही हूँ आप चाहो तो सरसों तेल भी ले सकते हैं और इसमें डालेंगे आदा छोटा चमच जीरा एक तेश पत्ता एक चोथा ही छोटा चमच हिंग आदा छोटा चमच हल्दी पाउडर अब हमने जो यह काचर काटके रखे थे इन्हें डाल देंगे कड़ाई में स्वात के अनुसार नमक डालेंगे अच्छी तरह से मिक्स करके कड़ाई को ढगके पांच से साथ मिनिट के लिए पका लेंगे और यह हमारा प्रेशर कुकर भी ठंडा हो गया है तो चेक कर लेंगे यह देखे गवार फली को हम ऐसे प्रेस करके देख लेंगे कि यह बॉइल हुई है या नहीं और काचर को भी हम बीज बीज में कड़ाई खोल के चेक कर लेंगे कि यह सीजे हैं या नहीं काचर पकने के बाद ही हम इसमें गवार फली डालेंगे और मसाले एक बड़ा चमस लालमिश पाउडर डालेंगे आप अपने स्वात के अनुसार डालिएगा एक बड़ा चमस धनिया पाउडर और यह बॉइल की हुई गवार फली को भी हम इसमें डाल देंगे आवशकता अनुसार थोड़ा पानी डालेंगे और अब दो से तीन मिनिट और ढखके इसे पकने देंगे ताकि सबजी अच्छी तरह से घुल जाए और यह जो हमारी हरी मिर्च कटी हुई थी यह भी डाल देंगे इसमें और यह देखिए एकदम ला जवाब सबजी बनके तयार हुआ है चलिए अब हम इसे सर्व कर देते हैं फेस्बूक और इंस्टाग्राम में फॉलो करना मत भूलिएगा थैंक यू सो मच पर वाचिग मैं वीडियो